जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी आद्यशक्ति भवानी सभी को सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, सभी को धन दे, सुख दे, समृद्धि दे, शांति दे <clears throat> और सुखी जीवन व्यतीत करे। ऐसी कामना हम माँ भगवती से आपके लिए करते हैं। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी त्वं देवी जगतमाता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिय कामनाम देहि में नित्यं कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुरसेविते करोमि दर्शन देव्यं सर कामार सिद्धयेत्। ओम महेशानी महामाये चामुंडे मुंडमालिनी <clears throat> आयु आरोग्य ऐश्वर्य देहि में देवी परमेश्वरी। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वा साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय काल विनाशिनी काली जय जय उमा रमा ब्रह्मानी जय जय सीता राधा रुक्मणी जय जय महालक्ष्मी <coughs> महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं दयानिधि। काली काली महाकाली काली के पापनाशिनी खड़गहस्ते मुंडहस्ते काली काली नमस्तुते। काली काली महाकाली काली के परमेश्वरी सर्वानंद करी देवी नारायणी नमस्तुते। नीरहार हार धनसार सुधाकरं भाकल्याणं दाकनक चंपकदाम्बुषां उतुंग भिन्कुजुगम्ब मनोहरांगी वाणी नमामि मनसा वत्सा विभूते। <clears throat> ओम ऐं सरस्वत्यै नमः। ओम ह्रीं दुर्गाय नमः। या जल जल प्रज्जल अग्निरूपाय ओम हौं ह्रीं श्रीं ज्वाला देवी नमो नमः। देवी प्रपन्नता हरे प्रसीद प्रसीद मातर्गजोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वं तमीश्वरी देवी चराचरस्य। शुभं करोति कल्याणम् आरोग्यं धन संपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योति नमस्तुते। योनि मात्र शरीराय कुंजवासिनी कामदा रजस्वला महातेजा कामाक्षी ध्यायतां सदा। <clears throat> कामप्रिया कामरता कामा काम स्वरूपिणी कामिनी कामिनी काम्या कामुका कामचारिणी काम बीज स्थिता काम पीठ निवासिनी कामदा कामहा काली कपाली करालिका। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। <clears throat> शौरूणां महाभीमां घोरद्रष्टां वरपदां हास्ययुक्तां त्रिनेत्रां च कपालकर्तकारकं मुक्तकेशी ललजिह्वां पिबन्तीं रुधिर्मुहुः चतुर्बाहुं युक्तां देवीं वराभय वराभयङ्करां स्मरेत्। ॐ ध्यायेत् काली महामाया त्रिनेत्रां बहुरूपिणीं चतुर्भुजां ललजिह्वां च पूर्णचन्द्रनिभाननां नीलोत्पलदलश्यामां प्रख्यां शत्रुसङ्गविदारिणीं नरमुण्ड तथा खड्गं वर कमलं वरदं तथा बिभ्राणां रक्तवदनां द्रष्टाली घोररूपिणीम् अट्टाहासनिरतां सर्वदां च दिगम्बराम्। सवासनिस्थिता देवी मुण्डमालाय भूषिताम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ क्रीं कृष्णाय नमः। ॐ लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ विष्णुवे नमः। ॐ कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। शान्ताकारं भुजङ्गशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिः धन रोगिभिः <clears throat> ध्यानगम्यम् वंदे विष्णु भय भयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ पुण्डरीकाक्षाय विद्महे गरुडवाहनाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। कालहर कष्टहर दुखहर तापहर पापहर संतापहर दारिद्र्यहर संकटहर। तू करता वह है जो तू चाहता है, परंतु होता वह है जो मैं चाहता हूं। तू वह कर जो मैं चाहता हूं, फिर देखना वही होगा जो तू चाहता है। यह ईश्वर कहता है। <clears throat> माँ भवानी जगत जननी आद्यशक्ति भवानी आह्लादिनी शक्ति कष्ट निवारिणी दुख निवारिणी महिषासुर मर्दिनी चंडमुंडनाशिनी श्रीवाहिनी पापनाशिनी शुंभ निशुंभ मर्दिनी मधुकैटभ हंती रक्त बीज विनाशिनी धूम्रलोचन सरंती क्लेशनाशिनी सर्व शत्रु सर्वदष्ट नाशिनी सर्व शत्रु घातिनी। महामायाम कहा कामाख्या आपको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे, यश दे, कीर्ति दे और सुख समृद्धि शांति दे। देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल। <clears throat> जो मनुष्य इस स्तुति को रोजाना बोलता हो तो उसके सभी प्रकार के कष्ट दूर होने की संभावना है पूरी पूरी, क्योंकि ये स्तुति बोलने से आपके पापों का नाश होता है और जब पापों का नाश हो जाएगा तो आपको सुख अवश्य मिलेगा। इसलिए ईश्वर की शरणागत जाकर के उनकी स्तुतियां बनाई गई है कि जिस भी हम इस जिस भी ईश्वर को हम मानते हो उसकी स्तुति बोलिए, उसकी चापलूसी करिए, ताकि आपके पापों का नाश हो सके। और जब पापों का नाश होगा तो आपको निश्चित तौर से सुख मिलेगा ही मिलेगा। और जब सुख मिलता है तो आनंद मिलता है, और जहां आनंद होता है वहां पर लक्ष्मी की कृपा होती है। और जब पैसा आएगा तो आप निश्चित तौर से धर्म कर्म के कार्यों में ही पैसा लगाओगे तो आपका पुण्य बढ़ेगा। <clears throat> यदि किसी व्यक्ति को यह स्तुति चाहिए तो देवराधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकता है। निश्चित तौर से यह स्तुति उनको प्राप्त हो जाएगी। जय माता दी, जय मां कामाख्या। अब हम आपको एक विशेष टोटका बताने जा रहे हैं। यह टोटका आप अपनी दुकान पर लगा सकते हो, घर पर लगा सकते हो, फैक्ट्री में लगा सकते हो, और यहां तक कि यह टोटका दुकान के सामने भी लगाया जा सकता है, दरवाजे पर लटकाया जा सकता है, परंतु यह टोटका गेट के बाहर करते हैं। अब ये अंधविश्वास भी कह लीजिए, या तो अंधविश्वास मान करके लगाएं आप, या फिर आप इसको कुछ विशेष ऑब्जेक्ट मान करके करें कि हाँ आपके पास नेगेटिव एनर्जी नहीं आएगी। ऐसे नींबू मिर्ची का टोटका होता है। ये नींबू मिर्ची में हरी मिर्ची और हरे नींबू का ही प्रयोग किया जाता है। आपने देखा होगा दक्षिण भारत में विशेष तौर से इसका बहुत यातायात प्रयोग होता है, उत्तर भारत में भी अब इसका प्रयोग होने लगा है। <clears throat> तो नींबू मिर्ची लगाने से जो है बहुत सारे कष्ट कम होते हैं, यानी कि नजर दोष विशेष तौर से खत्म होती है। बुरी नजर से बचने के लिए भी ये नजर दोष और बुरी नजर से बचने के लिए हरी मिर्ची और नींबू का टोटका किया जाता है। यह टोटका जैसा मैंने बताया है, <clears throat> घर के सामने, दुकान के सामने, फैक्ट्री के सामने, मतलब दरवाजे पर लटकाया जाता है गेट के बाहर की तरफ। कोई भी व्यक्ति जब आता है तो उसकी निगाह उस हरी मिर्ची और नींबू पर पड़ना चाहिए, ताकि आपकी दुकान के ऊपर किसी भी प्रकार का नजर दोष नहीं हो सकता है। हरा नींबू में एसिड ज्यादा होता है, हरी मिर्ची में भी कुछ केमिकल होता है। जब वो सूखती है, उसका हवा से संबंध बनता है, तो उस उतने उतने स्थान को वह पवित्र करती है, तो नकारात्मक ऊर्जा आपकी नहीं आती है। और नींबू मिर्ची का प्रयोग बहुत से भोपा लोग करते हैं, ओझा लोग करते हैं, भगत लोग करते हैं, गुनिया लोग करते हैं, तांत्रिक लोग करते हैं, पंडित लोग करते हैं, पुजारी लोग करते हैं। तो ये नींबू मिर्ची बहुत ही पावरफुल और शक्तिशाली टोटके के में काम आती है। हजार जगह आप इसका प्रयोग कर सकते हो। अब हजार चीज तो मैं यहाँ पे नहीं बता पाऊंगा, खास खास चीज आपको बता रहा हूं कि अपने घर के सामने, अपनी दुकान के सामने, अपनी फैक्ट्री के सामने, अपने दरवाजे के सामने, अपने गेट के बाहर ये हरी मिर्ची यानी चार हरी मिर्ची, बीच में नींबू, फिर तीन हरी मिर्ची काले धागे में आपको नीचे काला कोयला हो उससे बांध करके सुई से पीरो करके आपको लटकाना है शनिवार के दिन, दिन में बारह बजे। इससे बुरी नजर से बचते हैं। कीटाणु नाशक होते हैं, ये कीट का नाश भी करते हैं। <clears throat> शनिवार के दिन लगाएं, दिन में बारह बजे लगाएं, और दिन केवल एक ही सप्ताह में एक ही दिन बदलना है आपको। यदि बीच में जल्दी खराब हो जाती है मिर्ची या नींबू कुछ भी, तो ये मान के चलो किसी ने आपकी दुकान के ऊपर, फैक्ट्री के ऊपर, व्यवसाय के ऊपर किसी ने जादू टोना किया था, उसको इसने झेल लिया है।
नींबू हमेशा हरा ही होना चाहिए <clears throat> और हरी मिर्ची बिल्कुल ताजी होनी चाहिए, डंठल टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, <clears throat> खंडित हरी मिर्ची नहीं होनी चाहिए। ये नींबू मिर्ची कारों में भी आप लगा सकते हो, ट्रकों में भी लगा सकते हो, एक्सीडेंट से बचाती है और वास्तु दोष को भी दूर करती है और वातावरण को शुद्ध करती, स्वच्छ करती, पवित्र करती है। इसमें नींबू जो है, पीला नींबू बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। नींबू जो होता है वो प्रेतों को रोकने का काम करता है, किसी तांत्रिक क्रिया को रोकने का काम करता है, इसलिए नींबू इसमें होना अत्यंत आवश्यक है। और ये करके आप अपनी किस्मत को जगा सकते हो। <clears throat> किस्मत को जब जाग जाती है आपकी, तो निश्चित तौर से आपका व्यवसाय चलने लगता है। तो इसमें जो आवश्यक चीजें होती है वो होती है काला कोयला की जरूरत होती है, काले धागे की जरूरत होती है, एक हरी मिर्ची की जरूरत पड़ती है, हरे नींबू की जरूरत पड़ती है। <clears throat> पहले नीचे जो है चार एक काला कोयले में काला धागा बांध दिया जाता है, सुई से पहले चार हरी मिर्ची पिरोई जाती है, फिर नींबू खड़े में बांधा जाता है, तो मतलब पोया जाता है, खड़े में ही होना चाहिए, आड़े में नहीं होना चाहिए, आड़े में हो जाएगा तो ये काम नहीं करेगा। और फिर तीन हरी मिर्ची की जरूरत होती है और फिर जो है आपको उसमें बांधने के लिए इतना धागा होना चाहिए। तो इससे बहुत सारी चीजें हो जाती है। यह मंगलवार को भी करते हैं, पर मंगलवार के लिए नियम अलग है और शनिवार के नियम जो मैंने आपको बताए वो नियम है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।